भारतीय संविधान के बुनियादी मूल्य। हमारे संविधान का दर्शन। हमारे संविधान के दर्शन को समझने के लिए हमें अपने संविधान के प्रस्तावना को समझने की जरूरत है। किसी संविधान में इसके बुनियादी मूल्यों की एक छोटी सी उद्देशिका को संविधान की प्रस्तावना कहा जाता है। भारत के संविधान की प्रस्तावना के महत्वपूर्ण शब्द हैं। हम भारत के लोग, जिसका अर्थ है कि भारत के संविधान का निर्माण और अधिनियम भारत के लोगों ने अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से किया है, न कि इसे किसी राजा या बाहरी आदमी ने उन्हें दिया है। प्रभुत्व संपन्न या संप्रभु। संप्रभुता का अर्थ है कि भारत एक स्वतंत्र देश है और कोई बाहरी शक्ति भारत की सरकार को आदेश नहीं दे सकती है। अंग्रेजों ने भारत के लिए स्वतंत्र उपनिवेश का प्रस्ताव रखा था, जिसका मतलब था कि ये देश ब्रिटिश राजशाही के तहत रहेगा। संविधान सभा ने इस विचार को खारिज कर दिया और पूर्ण स्वतंत्रता को प्राथमिकता दी। समाजवादी। भारतीय समाजवाद इस अवधारणा पर आधारित है कि समाज में संपदा सामूहिक रूप से पैदा होती है और समाज में उसका बंटवारा समानता के साथ होना चाहिए। सरकार जमीन और उद्योग धंधों की हकदारी से जुड़े कड़े कानून इस तरह बनाए कि सामाजिक आर्थिक असमानताएं कम हों। पंथ निरपेक्ष। भारत में कोई धर्म आधिकारिक नहीं है। नागरिकों को किसी भी धर्म या पंथ को मानने की पूरी स्वतंत्रता है। सरकार सभी धार्मिक मान्यताओं और आचरणों को समान सम्मान देती है। लोकतंत्रात्मक। सरकार का एक ऐसा स्वरूप जिसमें लोगों को समान राजनैतिक अधिकार प्राप्त रहते हैं और लोग अपने शासक का चुनाव करते हैं। ये सरकार कुछ बुनियादी नियमों के अनुरूप चलती है और अपने नागरिकों के प्रति जवाबदेह है। भारतीय संविधान के मार्गदर्शक मूल्य। गणराज्य। इसका अर्थ है कि शासन का प्रमुख लोगों द्वारा चुना हुआ व्यक्ति होगा, न कि किसी वंश या राज खानदान का। न्याय। नागरिकों के साथ उनकी जाति, धर्म और लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता।
सरकार गरीबों और दलितों के कल्याण के लिए कार्य करेगी ताकि सामाजिक असमानताओं को समाप्त किया जा सके। स्वतंत्रता। नागरिक कैसे सोचें, किस तरह अपने विचारों को अभिव्यक्त करें और अपने विचारों पर किस तरह अमल करें, इस पर कोई अनुचित पाबंदी नहीं है। समता। कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं। पहले से चली आ रही सामाजिक असमानताओं को समाप्त होना होगा। सरकार हर नागरिक को समान अवसर उपलब्ध कराने की व्यवस्था करे। बंधुता। हम सभी ऐसा आचरण करें जैसे कि हम एक परिवार के सदस्य हों। कोई भी नागरिक किसी दूसरे नागरिक को अपने से कमतर न माने। संस्थाओं का स्वरूप। संविधान सिर्फ मूल्यों और दर्शन का बयान भर नहीं है। इन मूल्यों को एक संस्थागत रूप देने की कोशिश ही संविधान है। ये महसूस किया गया कि संविधान लोगों की आकांक्षाओं और समाज में हो रहे बदलावों के अनुरूप होना चाहिए। इस प्रकार संविधान संशोधन के प्रावधान का गठन किया गया। भारतीय संविधान उन नियमों को बताता है जिनके अनुसार सरकार का गठन किया जाएगा। ये स्पष्ट रूप से बताता है कि सरकार में किसके पास कितनी शक्ति होगी। साथ ही ये नागरिकों को कुछ स्पष्ट अधिकार देकर सरकार के लिए लक्ष्मण रेखा तय कर देता है कि सरकार इससे आगे नहीं बढ़ सकती।